Welcome to Unacademy. So basically हमने पिछले lessons में देखा कि जो द का है वो कैसे हम आर्टिकल्स प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब बेसिकली हम देखने जा रहे हैं कि द की यूजेज और कहाँ कहाँ पर होती है। जो थोड़ी सी हमारे जो रह गए थे उनको हम इस lesson में डिस्कस करेंगे एंड अगले lesson में हम डिस्कस करेंगे कि आपका आर्टिकल्स को कहाँ कहाँ पर यूज़ नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे आपका आर्टिकल्स का टॉपिक जो है वो ख़त्म हो जाएगा आज। And this lesson is presented by me Yashika. तो let's start. अब देखिए, जब हम नेशनैलिटी के बारे में बात करते हैं या किसी कम्युनिटी के बारे में बात करते हैं, लाइक इंडियन हो गया, फ्रेंच हो गया, तो उसके पहले हम द का यूज़ करते हैं। एंड जब हम प्रॉपर नाउन के बारे में बताते हैं, ठीक है, या बेसिकली तब यूज़ होता है प्रॉपर नाउन के पहले द का, जब आपका बेसिकली एडजेक्टिव यूज़ हो रहा हो उस पर्टिकुलर प्रॉपर नाउन को बताने के लिए। जैसे कि एग्जाम्पल देखिए, the brave man. यहाँ पे जो ब्रेव एडजेक्टिव है बेसिकली ये क्वालिटी बता रहा है इस मैन की, है ना, प्रॉपर नाउन की, तो इससे पहले हमारा the use होगा। एंड विद ऑर्डिनल्स, ऑर्डिनल्स क्या, जैसे कि आपके फर्स्ट, सेकंड, थर्ड ये आपके ऑर्डिनल्स होते हैं, इनके पहले आपका the use होता है। जैसे कि he was the first man. And next the और कहाँ पे यूज़ होता है, बेसिकली ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हो गए, जब आप इन्वेंशंस के बारे में बात करते हैं। लाइक एग्जांपल देखिए, he can play the flute. अब ऐसे नहीं आप बोलते he can play flute, he can play the flute, तब आपका बेसिकली the का यूज़ होता है। And in phrases like what is the matter, keep to the left, come to the point, he is in the wrong. तो फ्रेजेस बहुत इंपॉर्टेंट है। लाइक आप गूगल पे सर्च करिए कि द और आर्टिकल्स ए और एन के कौन कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट फ्रेजेस हैं जो बेसिकली जिन पे ए और आर्टिकल्स का यूज़ होता ही होता है, क्योंकि यही ssc के आपके बेसिकली पॉइंट ऑफ व्यू में पूछे जाएंगे।
तो अगले देखते हैं। अब बेसिकली जो द है वो न्यूज़पेपर्स हो गया, जब आप कम्युनिटी की बात करते हैं या पॉलिटिकल पार्टी का नेम लेते हैं या कोई हिस्टोरिकल इवेंट, ट्रेन हो गया, शिप हो गया, एरोप्लेन्स हो गए, इनके बारे में बात करते हैं तब आप द का यूज़ करते हैं उनके पहले। ये बात ध्यान रखिएगा क्योंकि कई बार हमारे माइंड से स्किप कर जाता है। इसलिए क्या कीजिए, एक चार्ट बनाइए कहाँ कहाँ पे the use होता है, क्योंकि द के जो यूजेज है वो ज़्यादा है ए और एन से, ठीक है। आप एक कॉपी लगाइए, उसमें शॉर्ट नोट्स लिख लीजिए ताकि आप जल्दी से इसको रिवाइज कर पाएँ। और द जो है बेसिकली कंपैरेटिव डिग्री के लिए भी यूज़ होता है। लाइक जब आप कभी कंपैरिजन करते हैं, for example he is the stronger of the two. अब यहाँ पे जो स्ट्रॉन्गर है वो कंपैरेटिव डिग्री है, ठीक है। अब हम किस चीज़ में कंपेयर कर रहे हैं, तो इसके पहले हम क्या यूज़ करते हैं, द का यूज़ करते हैं। और जब बेसिकली किसी पर्सन की डेजिग्नेशन रेफर करते हैं कि वो किस बेस पे, लाइक वो आप कह सकते हैं कि वो डायरेक्टर है या प्रिंसिपल है, तब आपने देखा होगा द का उपयोग उससे पहले होता है। एंड जब हम किसी कमेटी या क्लब, फाउंडेशन या ट्रस्ट उनका नेम लेते हैं तब हम बेसिकली the का यूज़ करते हैं। तो द के जो इम्पॉर्टेंट यूजेज थे वो हमने सारे कवर अप कर लिए हैं। एंड अगला जो lesson आएगा वो आएगा ओमिशन ऑफ आर्टिकल्स, कहाँ पर आर्टिकल्स जो हैं हमें यूज़ नहीं करने चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट lesson है क्योंकि जब आप स्पॉटिंग the error करेंगे तो वहीं से आपको पता चलेगा कि आपको कहाँ पे आर्टिकल्स जो हैं वो हटाने हैं, ठीक है, ओमिट करने हैं। So best wishes all of you, bye bye, thank you.